बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स अब हमारा नेक्स्ट चैप्टर है MY TAILOR my by STEPHAN LEACOCK। ये एक मज़ाहिया है, ह्यूमरस वेन में लिखा गया है, मज़ाहिया चैप्टर है, लेकिन इसका मॉरल बहुत डीप है, तो जब हम स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं कि जो उसका टेलर था जिससे वो कपड़े सिलवाता था वो एक टिपिकल टेलर था। टिपिकल टेलर होता है मखसूस आदात रखने वाला। He always welcomed the tailor and other customers with a smile on his lips. एक उसकी टिपिकल हैबिट थी कि हमेशा आम जैसे टेलर्स का स्टाइल होता है, हमेशा मुस्कुरा के वेलकम करना। He had his own terminology about things, और चीज़ों के बारे में अपनी इस्तिलाहात, टर्मिनोलॉजी होता है अपनी इस्तिलाहात थी। He had his own terminology about things. He always stood in the back part of his shop and welcomed the writer. वो हमेशा एक डाइस सा होता था या एक काउंटर बना होता था, उसके पिछले हिस्से में खड़ा होता था। और अब भी टेलर्स आप देखें तो उनका टिपिकल यही स्टाइल है। He stood on one leg for a particular period of time. एक और बात जो मुसन्निफ ने नोट की वो ये थी कि वो एक टांग पर खड़ा रहता था। He himself took the measurement of the author. दूसरी ये कि वो मुसन्निफ के पास जाके खुद उसका नाप लेता था। He always said a little fuller in the chest and flattered the author. और फिर ये एक तो उसका ये तरीका था फ्लैटर करने का कि वो कहता था आपका नाप तो मैं खुद लूँगा, हालाँकि वो हर किसी का नाप खुद ही लेता होगा, लेकिन वो उसका फ्लैटर करने का तरीका था। और फिर हर दफ़ा नाप लेने के बाद वो ऑथर को कहता था कि आपका सीना पहले से चौड़ा हो गया है, a little fuller in the chest, ताकि वो उसको फ्लैटर कर सके, उसे खुश कर सके और टेलर जो है के पास बार बार लोग आए। तो वो ये उसका बातों से लोगों को खुश करने का तरीका था। A man of peculiar habits, peculiar उसकी मखसूस आदात थी, उनमें से एक आदात तो हमने देखी है, अभी पढ़ी है कि वो एक टांग पे खड़ा होता था। The tailor had fixed habits and mannerism. He welcomed the author with a smile, एक तो हमेशा मुस्कुराना। He offered the author with only one choice, a serge or tweed. उसके साथ ही उसने अपनी टेलर शॉप के साथ ही उसने कपड़े भी रखे हुए थे कि लोग वहीं से परचेज करके सिलवा लें। तो उसके पास दो किस्म के कपड़े होते थे, सर्ज या ट्वीड। तो वो दोनों की चॉइस देता था राइटर को, और then himself gave his decision in favour of serge. और फिर जो महँगा कपड़ा होता था सर्ज, उसकी फेवर में वो कहता था कि बस बस यही खरीद लें, और बात ख़त्म कर देता था। He did not let the author speak about his choice, और मुसन्निफ को मौका ही नहीं देता था कि वो कहे कि नहीं इस बार मैं ट्वीड ट्राई कर लेता हूँ, लेकिन वो उसे कुछ भी ट्राई नहीं करने देता था और इस तरह वो उसे अपनी मर्जी का कपड़ा दिलाता। It seemed he knew his choice of clothes. He always stood in the back part of his shop with measuring tape woven round his neck. एक और उसका मखसूस अंदाज ये था कि उसके गर्दन में मेजरिंग टेप यानी इंच टेप जो होती है, नापने वाली टेप, वो उसकी गर्दन में लटकी होती थी और वो एक टांग पे खड़ा रहता था, हमेशा मुस्कुराता रहता था और अपनी मर्जी मुसल्लत करता था। His philosophy about stitching and bills, stitching यानी सिलाई और बिल्स यानी बिल उसने कब मांगना है, उसके बारे में एक उसका मखसूस अंदाज था जिसमें कभी कोई तगय्युर, कोई तब्दीली नहीं पाई गई। वो ये था कि he had his own philosophy He always promised the stitching a week after Tuesday उसका मखसूस अंदाज ये था कि इस TUESDAY को छोड़ के अगले TUESDAY हमेशा वो यही कहता था। ये उसने दिन मुकर्रर किया था कि इस रोज़ कपड़े सिल के और डिलीवर होने के लिए तैयार होंगे। He did not demand the bill until two suits were stitched. दूसरे ये कि वो एक या एक जोड़े का जो, की जो पेमेंट है वो कभी नहीं लेता था, बल्कि एक जोड़ा उससे सिलवा लेते थे, उसके बाद वो उन्हें रुखसत कर देता था और कहता था पैसों के बारे में फिर बात करेंगे। उसके बाद जब मुसन्निफ दूसरा सूट सिलवाने आता था तो फिर वो उसको जो है तब भी वो पैसे नहीं माँगता था, बल्कि उसका एक मखसूस तरीका था। When he received order for the third suit, कि अब दूसरा सूट भी सिल गया, अब तीसरा सूट जब सिलने आएगा, he wrote the author about the bill. तो उसका मखसूस तरीका ये था कि वो मुसन्निफ को एक ख़त लिखता था और उस ख़त के ज़रिए उसे मुत्तला करता था कि आपके दो सूट पहले सिल चुके हैं और ये तीसरा सिला है। He would say that heavy consignments from Europe were due. और फिर वो वजह बताता कि मैं, मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा कि मैं आपसे पैसे मांगूं, आपके और मेरे दरमियान पैसों का, की, का कोई मामला है ही नहीं, लेकिन क्योंकि यूरोप से मेरा बहुत ज़्यादा माल आने वाला है और उसकी मैंने पेमेंट करनी है, इस मजबूरी की वजह से मैं आपसे ये मांग रहा हूँ। तो लिहाजा वो इस अंदाज में पैसों का तकाजा करता कि दूसरे को बुरा भी ना लगे और वो अपनी मजबूरी भी बता देता। A religious person, he was a staunch Christian. वो एक कट्टर ईसाई था उस मजहबन। He was devoted to his religion. वो अपने मजहब पे बड़ा पुख्ता अकीदा रखता था। He was a sidesman of the church. Sidesman कहते हैं जो चंदा इकट्ठा करे या तबलीग में मदद करे प्रीस्ट की, तो उसे कहते हैं sidesman. He collected contribution for the church. वो चर्च के लिए चंदा इकट्ठा करता। He persuaded people to contribute to the church. लोगों को कायल करता कि अपना पैसे इसमें जमा कराएँ। And attend the weekly congregation. Weekly यानी हफ्तावार कॉन्ग्रीगेशन इज्तिमा, हफ्तावार इज्तिमा हर हफ्ते यानी इतवार के रोज़ जो लोगों ने इकट्ठे होना होता था चर्च में, वो लोगों को कायल करता था कि इसमें आपने इस इतवार ज़रूर आना है। अब हम आते हैं पेज 359 पे। ये क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है कि मुसन्निफ कहता है कि द TAILOR वाज इमॉर्टल। इसका ये मॉरल भी है, कंक्लूजन भी है कि वो मुझे इमॉर्टल लगता है। उसे वो क्यों इमॉर्टल लगा? <clears throat> ये पेज 359 पे लास्ट टू पैराग्राफ्स हैं। The writer knew him, question number two के last two paragraphs. The writer knew him as a tailor not as a man, कि मुसन्निफ ने हमेशा उसे एक TAILOR, एक दर्जी समझा और इंसान ना समझा। He never tried to know about his personal life. ना कभी उसका ज़ाती ज़िंदगी के बारे में पूछा, ना बच्चों के बारे में, ना घरेलू मुश्किलात के बारे में। He did not even know his name. यहाँ तक कि एक रोज़ TAILOR को के बारे में जब मुसन्निफ को पता चला कि वो मर गया है, तो फिर उसको एहसास हुआ कि उसे तो अपने दर्जी का नाम ही नहीं पता। वो हमेशा ये कहता था कि TAILOR के पास जाना है, TAILOR से कपड़े बनवाने हैं। उसने कभी सोचा ही नहीं कि उसका कोई नाम भी होगा। The tailor seemed to be a statue not a man. उसे पहली दफा एहसास हुआ कि उसने उसे कभी इंसानों वाला बर्ताव किया ही नहीं, बल्कि एक मुजस्समा समझा था।
One day he was passing near his shop he found him missing he was greatly shocked तो एक रोज जब उसकी दुकान से गुजरा और उसने एक टेलर को वहाँ ना पाया, जैसे कि वो हमेशा खड़ा होता था तो उसे धचका लगा। Then he came to know that he had died फिर पता चला कि उसका तो इंतकाल हो गया। People also told him that he had a wife who was badly left off कि उसकी बीवी है जिसके लिए वो कोई तरका छोड़ के नहीं गया। बैडली लेफ़्ट ऑफ़ कोई उसके लिए तरका नहीं है। He had a daughter he was a sidesman of the church he had a fine taste for music बहुत सी बातें हुई जिनमें यह भी हुआ कि उसे मौसीकी से बहुत लगाव था और बहुत ही आला पाए का ज़ौक रखता था। But in spite of thirty years association तो मुसन्निफ को यह एहसास हुआ कि बावजूद इसके कि उनकी तीस साल से रफाकत इस अंदाज में थी कि वो अपने कपड़े सिलवा रहा था तीस साल से the writer remained unaware of these facts लेकिन मुसन्निफ को आज तक एहसास ना हुआ कि वो कितना बेहिस है और उसने टेलर के मसाइल जानने की कोशिश ना की। He realized his mistake after his death तो अब वो उसके मरने के बाद अपनी गलती का इदराक करता है। He could not learn about his personal whereabouts. Such characters usually become immortal due to their greatness. अब उसे एहसास हुआ कि वो कितना टेलर अजीम आदमी था कि वो मुसन्निफ के बारे में एक एक बात जानता था, उसकी पसंद नापसंद जानता था, उसे फ्लैटर करता था, उससे हाल चाल पूछता था, घर वालों का हाल पूछता था, लेकिन मुसन्निफ ने बदले में कभी भी उसके साथ ऐसा बर्ताव ना रवा रखा, ना उसका नाम पूछा, ना घर वालों के बारे में पता किया और उसके मरने के बाद ही उसे उसका पता चला। अब लास्ट पार्ट इस क्वेश्चन का ये है कि इसका मॉरल क्या है। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है, बिल्कुल लास्ट पैराग्राफ है। लास्ट इसमें सेकंड लास्ट पैराग्राफ और last paragraph second last paragraph में जो लाइन है कि अपीयरेंसेस आर ऑफन डिसेप्टिव कि जो ज़ाहिरी तौर पे हमें वज़ाक़ता लोगों की नज़र आती है, वो धोखा भी हो सकता है। और दूसरा जो इसका मॉरल है, वो ये है कि लास्ट थ्री लाइंस हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। We conclude that all glittering things are not bound to be glittering inwardly कि जो चीज़ हमें चमकती दमकती बज़ाहिर नज़र आती है, ज़रूरी नहीं है कि अंदर से भी वो वैसी हो। We should try to go deep down things specially matters about human beings के हमें चीज़ों की को गहराई से देखना चाहिए, ख़ास तौर पे जब किसी इंसान का मामला हो। We should not value them with outward surface उनके बैरूनी जो उन्होंने अपने ऊपर खुशी का खोल चढ़ाया हुआ है, उस पर हम ना जाएँ, बल्कि गहराई में देखें कि इन बहैसियत इंसान उसके क्या मसाइल हैं, उसके क्या दुख हैं। अब इस पे हम आ जाते हैं ग्लॉसरी में। टिपिकल है मखसूस कस्टमर गाहक टर्मिनोलॉजी इस्तलाह वोवन का मतलब होता है बुना हुआ, यहाँ पे इससे मुराद है वोवन गले में लटकाया हुआ। फ्लैटर्ड होता है खुशामद पिक्यूलियर मैनरिज्म मखसूस तरीकाकार। सर्ज और ट्वीड ये दो कपड़ों की किस्में हैं। मेजरिंग टेप है इंच टेप फिलोसफी है।
नुक्ता निगाह या नुक्ता नज़र। स्टिचिंग एंड बिल्स यानी सिलाई और पैसे मांगना। हैवी कंसाइनमेंट यानी बहुत बड़ा ऑर्डर। साइड्समैन चंदा इकट्ठा करने वाला, चर्च का आदमी। एसोसिएशन लगाओ। इमॉर्टल लाफानी वेयर अबाउट किसी का रहने का मकाम या किस जगह वो मौजूद है। शैटर्ड इम्प्रेशन यानी तासुर का बिल्कुल ख़त्म हो जाना। बैडली लेफ़्ट ऑफ़ यानी बुरा बुरे तरीके से किसी का, किसी को जो है छोड़ के जाना। बैडली लेफ़्ट ऑफ़ से मतलब होता है माली हालात बुरे होना। Is the essay humorous? Yes the essay is humorous. जब वो स्टार्ट होता है तो हमें पता चलता है कि ये बहुत ह्यूमरस है, क्योंकि इसमें हमें पता चलता है कि मुसन्निफ जो है उसका खड़े होने का तरीका, उसका बात करने का तरीका, उसका खुशामद का तरीका, ये सारा कुछ मुसन्निफ जो है अपने टेलर के बारे में जो तफसीलात बताता है वो मज़ाहिया अंदाज में बताता है। What two types of clothes were available? ये सर्ज और ट्वीड, ये दो किस्म के कपड़े हैं। What was the name of his assistant? उसके असिस्टेंट का नाम था mister Jennings. What was the recommended cloth? फिर वो सर्ज और ट्वीड में से क्या चीज़ हमेशा रिकमेंड करता है, तो उस वो दो कपड़ों की चॉइस बताता था, लेकिन वो सर्ज बताता था इन डार्क ब्लू कलर, तेज नीला रंग सर्ज, और वो कहता था आपको ये सूट करेगा। How did he greet the author? वो हमेशा uh, कैसे ग्रीट करता था? He always greeted the author with a smile on his face. How and where he station in the shop? Station होता है खड़े होना, इस्तादा होना, खड़े होना। कहाँ खड़ा होता था? He was he always stood in the back part of his shop. What was his way of demonstration? कपड़ा दिखाने का अंदाज क्या था? तो कपड़ा दिखाने का अंदाज ये था that he lifted one knee, वो एक घुटना उठाता था, and draped the cloth over it standing on one leg. तो उसके ऊपर अपने घुटने के ऊपर कपड़े को फैला देता और फिर वो अपने कपड़े की नुमाइश करता था और कहता था ये देखिए कितना आला कपड़ा है। What was his method of billing? तो वो हम देख चुके हैं कि बिलिंग होता है यानी बिल, बिल कैसे पेश करता था कि जब तीसरा जोड़ा आ जाता था सिलने तो फिर वो कहता था कि heavy consignment from Europe is due. Marriage, marriage में ये है कि उसकी वाइफ भी थी और डॉटर भी थी। हॉबी क्या थी? वो थी कि he was a side music, music थी उसकी hobby and being a sidesman of the church. Moral क्या है कि we should we should be considerate about the affairs of other people. Why did the author regard tailor as immortal? वो उसे इमॉर्टल क्यों कहता है? क्योंकि उसकी हैबिट्स अच्छी थी, जबकि जो टेलर ने जैसे मुसन्निफ के साथ बर्ताव किया वैसा ही बर्ताव मुसन्निफ ने उसके साथ नहीं किया। वो खलूस उसने अपने अंदर ना पाया और इस बात पर वो बड़ा पछताता रहा है। और इसका मॉरल ये है कि हम आ, मशीनों में भी कॉइन डाल के अपनी बहुत सारी चीज़ें निकाल लेते हैं, ख़रीद लेते हैं, परचेज करते हैं, लेकिन इंसान में और मशीन में फ़र्क होना चाहिए। जब हम इंसान से कोई चीज़ परचेज़ करते हैं या कोई ताल्लुक़ रखते हैं तो हमें उनका हाल चाल पूछना चाहिए और उन्हें मशीनों की तरह नहीं ट्रीट करना चाहिए।